देखो मेरे को नहीं पता कोचिंग वाले कैसे पढ़ाते हैं कैसे क्या है सिस्टम कैसे है सिंक्रोनाइज में मैंने अपने हिसाब से वीडियो को त्यार किया है अपने हिसाब से पैटरन बनाया देखो मैंने और्गैनिक chemistry को चार पार्ट में डिवाइड कर दिया organic chemistry को चार पार्ट में डिवाइड कर दिया कौन से कौन से all reactions all name reactions all oxidation and reductions and goc and goc ठीक है मैं यहाँ पे goc को सबसे last में करवाऊँगा क्योंकि वो यह है न कि मैं अपने style में अपने unique manner में videos बनाऊँगा मैं goc को सबसे last में बनाऊँगा अब आप बोलोगे कि goc तो सबसे पहली होनी चीए उसे concept यहाँ पे apply होंगे तो आप देख लेना जब यह videos करेंगे तो आप देख लेना कितना क्या concept apply होगा या नहीं होगा ठीक है तो अब इनके बारे में एक ही करके बात करते हैं इसके बारे में इसके बारे में इसके बारे में इसके बारे में ठीक है देखो सबसे पहले है all reactions all reactions में मेरा मतलब क्या है देखो all reaction में अपने साथ क्या आएंगी substitution reaction addition reaction and elimination reaction substitution reaction में हम क्या करेंगे पूरी organic chemistry में जितनी भी substitution reactions है सब को निकाल निकाल के एक जगा पर पढ़ लेंगे, ठीक है, कौनसी-कौनसी Nucleophilic Substitution Reaction, जिसमें आएंगी SN1 and SN2, Electrophilic Substitution Reaction, और यह है Free Radical Substitution Reaction, अब सेम हम Addition Reaction की साथ करेंगे, जितनी भी Addition Reactions हैं, पूरी Organic में, हम निकाल निकाल के लाएंगे, और Simple तरीके से यहां हुआ All Reaction, अब Next बात करते हैं, All Name Reaction, जितनी भी पूरी Organic Chemistry में, जितनी भी Name Reactions हैं, उन सब को, चाहे Trick लगाने पड़े, निमोनिक्स लगाने पड़े, लोजिक लगाने पड़े, एक भी Reaction को नी छोड़ेंगे, सब को बहुत आसान तरीके से याद कर देंगे, ठीक है, पूरी Organic Oxidation और Reduction एक जगा पे करें, तो पूरे तरीके से Logical है, Logic के बेस पे ये Complete हो जाएगा, अब Last Part है, GOC, देखो, GOC में हम क्या करने वाले हैं, देखो, Inductive Effect, Aromaticity, Resonance, Stability of Resonating Structures, Mesomeric Effect, अब कई बचे सोच रहे होंगे कि Mesomeric और Resonance को मैंने अलग कैसे लिख दिया, तो इसको भी जब मैं करवाँगा न तब बताऊँगा इसका क्या लफ्ट है, Mesomeric Effect, Hyper Conjugation और इन, इन सब का Use करके हम क्या करेंगे, फिर Question करेंगे कौन से, Stability of Carbocatine, Stability of Carbocatine, Stability of Free Radical, Acidic Strength के Question, Basic Strength के Question, और एक इस ताइक के Question, Reactivity Towards, ESR Towards, NSR, किस तरीके से Order निका लें, और Reagents, हम एक जगा पे याद कर लेंगे, और पूरी Chemistry के, पूरी Organic Chemistry के सारे Reagents, हम एक जगा पे खतम कर देंगे, ठीक है, और वीडियोज कब आएंगी, लगबग 3 दिन या मैक्सिमम चार दिन में वीडियोज आनी शुरू हो जाएंगी है ना, तो थोड़ा Update रहना, ठीक है,